Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग wien bridge oscillator के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को नोट्स के साथ में, वर्किंग के साथ में, एप्लीकेशंस के साथ में डिटेल में समझने वाले हैं। सबसे पहले समझते हैं ये होता क्या है। wien bridge oscillator एक ऑसिलेटर की तरह सिग्नल को ऑसिलेट कराता है, कभी प्लस में कभी माइनस में, कभी प्लस में कभी माइनस में, इस तरीके से ये भी सिग्नल को ऑसिलेट कराता है। ये एक इलेक्ट्रॉनिक ऑसिलेटर होता है जो कि मेनली साइन वेव को जनरेट करता है। कुछ इस तरीके से हमारा साइन वेव होता है। ये लार्ज रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट कर सकता है, कम फ्रीक्वेंसी हो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी हो, सबको ये जनरेट कर सकता है। ये इसकी खास बात है। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि ये सर्किट जो है फ्लक्चुएशन से फ्री है। फ्लक्चुएशन से फ्री का मतलब, जैसे मान लीजिए आपके घर में पावर सप्लाई आई। अब पावर सप्लाई हमारे घर पे कितनी आती है? लगभग 220 वोल्ट की पावर सप्लाई आती है, लेकिन ये वेरी करती है, कभी 140 वोल्ट तक पहुंच जाती है, कभी 260 वोल्ट तक पहुंच जाती है, वेरी करती है। तो क्या होता है, हमारे जो अप्लायंसेस होते हैं जैसे फ़ैन हो गया, ये सब ख़राब हो जाते हैं, जल जाते हैं। किस वजह से? वोल्टेज के फ्लक्चुएशन से। लेकिन ये इसका फीचर क्या है कि ये सर्किट का फ्लक्चुएशन को भी सह सकता है ईजी वे में, मतलब ये फ्री है फ्लक्चुएशन से। और टेम्परेचर से, जैसे कम टेम्परेचर है या ज़्यादा टेम्परेचर है सर्किट का, तब भी ये चल सकता है। तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर है। और क्या इसके एडवांटेज हैं? इसका एडवांटेज क्या है देखते हैं यहाँ पे। इसका एडवांटेज ये है कि इसका रेंज बहुत अच्छा है, टेन हर्ट्ज से वन मेगा हर्ट्ज तक के ये सिग्नल को जनरेट कर सकता है। ये इसका मेन एडवांटेज है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसके कंस्ट्रक्शन को समझते हैं और हमारा इस तरीके एम्पलीफायर किस तरीके से इसमें होता है, काम करता है, इसको समझेंगे। तो जैसा कि आप लोग बेसिक जानते हैं कि भाई हमारा एम्पलीफायर कुछ इस तरीके से होता है, हम सोर्स से पावर सप्लाई लेते हैं और कुछ इनपुट देते हैं एम्पलीफायर को। एम्पलीफायर को हम कुछ इस तरीके से इनपुट देते हैं, हमें यहाँ पे आउटपुट कुछ मिलता है, इस तरीके से आउटपुट मिलता है। अगर हम आउटपुट से कुछ पार्ट ले लेते हैं, कुछ पार्ट लेके फिर से इनपुट को दे देते हैं, तो हम इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, फीडबैक। क्या कहते हैं, फीडबैक। मतलब कि हमने वापस इसको इनपुट दे दिया, आउटपुट से हमने लेके वापस इसको इनपुट दे दिया। अब ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि हम सोर्स एक बार ही देते हैं, सोर्स हम एक बार दे के फिर हटा लेते हैं, तो हटा लेते हैं। अब सोर्स हमारा ख़त्म हो गया। देखिए पहली बार में तो हमारा सोर्स था, यहाँ पे सिग्नल गया। अब इस सिग्नल को वापस हम लेंगे और फिर से हम इसी को इनपुट बना देंगे। तो ये हमें हमारा क्या होगा, यहाँ पे ऑसिलेशन होता रहेगा सर्किट का। बार बार ये इनपुट आउटपुट बनेगा, फिर फीडबैक के थ्रू फिर आएगा, फिर इनपुट बनेगा, फिर आउटपुट बनेगा, यानी बार बार क्या होगा, ऑसिलेशन। और ऑसिलेशन ही मुझे चाहिए। अब ऑसिलेशन की दो कंडीशन बारखाउसन ने दी थी कि loop gain must be unity. देखिए जो गेन है, अब एम्पलीफायर से क्या होता है, गेन होता है। जैसे सिग्नल वीक है तो स्ट्रांग बन जाता है, क्या बन जाता है, स्ट्रांग। अगर लूप गेन यूनिटी नहीं हो तो हमारा सिग्नल स्ट्रांग होता चला जाएगा, होता चला जाएगा, यानी कि बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा सिग्नल, इनफाइनाइट हो जाएगा।
और अगर वन से छोटा हो तो हमारा सिग्नल कम होता जाएगा, कम होता जाएगा और ख़त्म हो जाएगा। तो इसीलिए लूप गेन यूनिटी होना चाहिए किसी भी ऑसिलेटर के लिए। तो इसके लिए भी लूप गेन कितना होना चाहिए, यूनिटी। ये पहला कंडीशन है। दूसरा है कि फेज शिफ्ट जो होना चाहिए वो ज़ीरो हो या मल्टीपल ऑफ टू हो। मतलब ये है कि जैसे इनपुट का फेस इस तरीके से है तो आउटपुट का फेस भी इस तरीके से होना चाहिए। ये नहीं कि इनपुट हमारा ऐसे है और आउटपुट हमारा फेज शिफ्ट है, इस तरीके से नहीं होना चाहिए। क्लियर? तो ये दो कंडीशन होती है, हमें मालूम है ऑलरेडी। अब इसको समझते हैं wien bridge oscillator के कंस्ट्रक्शन को हमने बेसिक समझ लिया है। अब यहाँ पे देखिए कंपेयर करके आपको दिखाता हूँ क्या क्या है यहाँ पे। तो देखिए एम्पलीफायर कहाँ पे मुझे आप ढूंढ के बताइए। तो एम्पलीफायर ये है भाई, rc coupled amplifier आपको मैंने पढ़ाया है प्रीवियस वीडियो में। तो ये हमारे दो ट्रांजिस्टर जो हैं, ये सिस्टम मिलके मेरा क्या बन जाएगा, एम्पलीफायर। फीडबैक कहाँ है, तो फीडबैक ये है हमारा, ये ब्रिज सर्किट जो है ये मेरा फीडबैक है। ये देखिए इस एम्पलीफायर से मैंने सिग्नल को लिया और वापस इसको दिया, तो ये मेरा फीडबैक की तरह काम करेगा ये। तो ये आपने समझा कि ये मेरा एम्पलीफायर है और ये मेरा फीडबैक है। तो भाई हम समझ रहे हैं कि wien bridge oscillator या ऑसिलेटर हमारा किस तरीके से है। क्लियर है? अब rc coupled amplifier तो मैं समझा ही चुका हूँ ऑलरेडी आपको, लेकिन मैं यहाँ पे भी बता दूंगा। अब wien bridge oscillator के हम लोग कंस्ट्रक्शन को सबसे पहले समझते हैं। तो wien bridge oscillator हमारा दो ट्रांजिस्टर से मिलके बना होता है। अब ये ट्रांजिस्टर का सिस्टम जैसे मेरा rc coupled में था वैसे ही इसमें भी होता है। दो ट्रांजिस्टर होता है और ये दोनों ट्रांजिस्टर जो होते हैं वो कॉमन एमीटर में लगे होते हैं। कॉमन एमीटर का मतलब ये देखिए यहाँ पे ये एमीटर है, ये क्या है, एमीटर है, ये बेस होता है, ये कलेक्टर होता है। हमको मालूम है तीन टर्मिनल होते हैं, emitter base collector, emitter base collector. तो एमीटर जो होता है वो आउटपुट भी एमीटर से हम लेते हैं और इनपुट भी एमीटर को देते हैं, मतलब एमीटर दोनों में कॉमन होता है। क्लियर है? तो ये हम समझ चुके हैं। दो हम ट्रांजिस्टर लेते हैं इसके कंस्ट्रक्शन में और दोनों कॉमन एमीटर में होने चाहिए। और क्या लेते हैं, एक ब्रिज सर्किट लेते हैं जो ब्रिज की तरह होता है। जैसे आपने शायद ट्वेल्थ में व्हीट स्टोन ब्रिज पढ़ा होगा, वैसे ही ये ब्रिज है, व्हीट स्टोन नहीं है लेकिन ये एक ब्रिज है। अब ब्रिज में क्या है, कुछ रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, कुछ रजिस्टर्स है, R one, R two, R three, और ये एल पी एक हमारा रेजिस्टेंस ही है लेकिन कुछ अलग तरीके का, ये एक बल्ब है, समझ लीजिए क्या है, बल्ब है। और यहाँ पे सी वन कैपेसिटर है, यहाँ पे सी टू है, सी वन सीरीज में लगा हुआ है, सी टू पैरेलल में लगा हुआ है। तो ये हमारा कंस्ट्रक्शन है भाई, क्या है कंस्ट्रक्शन। और ये तो मैंने आपको बताया कि ये हमारा एम्पलीफायर की तरह काम कर रहा है, जिससे मैं वापस आउटपुट से सिग्नल लेके फीडबैक कर दे रहा हूँ, जो कि मेरे बेसिक एम्पलीफायर, बेसिक हमारे ऑसिलेटर की तरह है। तो कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। कंस्ट्रक्शन को मैं आपको नोट्स दिखा देता हूँ। टू स्टेज ट्रांजिस्टर amplifier है यहाँ पे विद आरसी ब्रिज सर्किट, जो आरसी ब्रिज सर्किट हम पढ़ चु-, पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। अब भाई इसमें इतने सारे रेजिस्टेंस वगैरह क्यों लगे हैं, तो रेजिस्टेंस हम इसमें इत-, इतने ज़्यादा क्यों लगाते हैं, क्योंकि ये वोल्टेज डिवाइडर का काम करता है और इससे स्टेबल वोल्टेज मिलना चाहिए। क्या मिलना चाहिए, स्टेबल वोल्टेज। क्योंकि देखिए हम ऑसिलेशन कराते हैं, उस केस में मुझे वन चाहिए होता है, यूनिटी चाहिए होता है गेन, तभी मेरा ऑसिलेशन लगातार होता रहेगा, होता रहेगा, होता रहेगा। अगर ये सब हम ना करें, स्टेबिलिटी ना दें, तो क्या होता है, अनवांटेड सिग्नल प्रेजेंट होता है हमारा सर्किट में, वो इसके साथ मिलकर डिस्टॉर्शन क्रिएट कर देता है। तो इसीलिए ये सब रेजिस्टेंस वगैरह लगाना ज़रूरी होता है। क्लियर है? तो भाई इसीलिए हम लगाते हैं। आरसी ब्रिज सर्किट हमने लिया है। In the bridge circuit R one in series मैं बता चुका हूँ आपको सी वन से, और मेरा एक आर थ्री है यहाँ पे, और टंगस्टन लैंप है, एल पी टंगस्टन का बना हुआ है, और यहाँ पे R two in parallel with C two, चार आर्म हैं, चार भुजाएं हैं इसकी। अब यहाँ पे आगे समझिए, रेजिस्टेंस आर थ्री और एल पी जो हैं वो किस लिए यूज़ कर दिए जाते हैं, स्टेबलाइज करने के लिए एम्पलीट्यूड ऑफ द आउटपुट. जो हमारा आउटपुट का एम्पलीट्यूड होता है उसको स्टेबलाइज करते हैं आर थ्री और आर पी, एल पी। कैसे करते हैं मैं अभी आपको वर्किंग में बता दूंगा, don't worry. Transistor T one जो है ऑसिलेटर की तरह काम करता है और एम्पलीफायर की तरह काम करता है। ट्रांजिस्टर टू टी टू है, बस आप इसको समझ लीजिए कि क्या क्या है इसमें, मैं वर्किंग में आपको बता दूंगा। ट्रांजिस्टर टी टू जो है वो मेरा इन्वर्टर की तरह काम करता है। इन्वर्टर मतलब क्या? इन्वर्टर मतलब जैसे सिग्नल ऐसा है, देखिए ऐसा है, तो सिग्नल को फेज शिफ्ट कर देता है, यूं यूं कर देता है। ये देखिए ऊपर था, ये नीचे कर दिया, फेज शिफ्ट, तो इन्वर्टर की तरह काम करता है। ये सर्किट जो है पॉजिटिव और निगेटिव फीडबैक को रखता है, पॉजिटिव और निगेटिव फीडबैक। अब भाई ये क्या चीज़ है, इसको समझ ले। तो आपने फीडबैक समझा, फीडबैक क्या होता है, जो आउटपुट से सिग्नल लेके इनपुट को दे देता है। अब देखिए अगर मेरा सिग्नल फीडबैक का जो सिग्नल है, भाई फीडबैक कुछ सिग्नल ले रहा है ना, अगर मेरा फीडबैक का सिग्नल कुछ इस तरीके से है और इनपुट का भी सिग्नल इस तरीके से, मतलब दोनों का फेज सेम है, तो मैं कहूँगा इसको पॉजिटिव फीडबैक। क्या कहूँगा? Positive feedback. पॉजिटिव फीडबैक क्या होता है? गेन को बढ़ाता है, गेन को बढ़ाता है। अब देखिए अगर मेरा फीडबैक का सिग्नल ऐसा है और मेरा, अ, जो इनपुट का सिग्नल है, इनपुट का सिग्नल ऐसा है, मतलब एक दूसरे के फेस अपोजिट है, तो क्या होगा, हम इसको कहते हैं निगेटिव फीडबैक। क्या कहते हैं ऐसे फीडबैक को? Negative feedback. पॉजिटिव फीडबैक मतलब सेम फेस होता है इनपुट का और फीडबैक का, निगेटिव फीडबैक में इनपुट का और मेरा फीडबैक का जो फेस होता है वो अपोजिट होता है। क्लियर है इतना? तो भाई पॉजिटिव और निगेटिव दोनों फीडबैक को यूज़ करते हैं क्योंकि बैलेंस हो जाता है। क्या हो जाता है? बैलेंस, तभी तो मुझे वन मिलता है। अगर देखिए ज़्यादा गेन हो जा रहा है तो निगेटिव फीडबैक हमारा क्या करेगा, गेन को कम कर देगा, यानी वन के बराबर कर देगा, तो मेरा ऑसिलेशन लगातार होता रहेगा। अगर कम गेन हो रहा है तो मेरा पॉजिटिव फीडबैक क्या करेगा, उसको बढ़ा देगा। इसीलिए ये सेल्फ बैलेंसिंग एक तरीके से हमारा ऑसिलेटर है, सेल्फ बैलेंस कर ले रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अब देखिए positive feedback is through R one C one R two C two. Positive feedback जो है आर वन सी वन और आर टू सी टू के थ्रू हम देंगे to the transistor T one, to the transistor T one, T one को हम देंगे। और निगेटिव फीडबैक हम किसको देंगे, निगेटिव फीडबैक हम किससे लेंगे, voltage divider R three L P. R three और एल पी जो है वो negative feedback to the emitter of the transistor T one. देखिए ये टी वन है, ये टी टू है, दो ट्रांजिस्टर हम ले रहे हैं, ये टी वन है और ये टी टू है।
क्लियर है? तो ये निगेटिव फीडबैक हम इसके थ्रू ले रहे हैं और पॉजिटिव फीडबैक हम इन दोनों के थ्रू ले रहे हैं। तो वेरी वेरी इजी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, मैं वर्किंग में भी आपको इजी समझा दूंगा। अब देखिए इसका फार्मूला क्या होगा। Formula R one is equal to, यहाँ पे फार्मूला होता है फ्रीक्वेंसी का कि भाई हमारा सिग्नल का फ्रीक्वेंसी क्या है, उसको अगर निकालना हो तो F is equal to one by two pi under root R one C one R two C two ये होता है। तो अगर मैं आर वन बराबर are to C one बराबर सी टू ले लूँ, यहाँ पे आर वन और are to की वैल्यू सेम ले लूँ, सी वन और सी टू की सेम ले लूँ, तो यहाँ पे रूट हट जाएगा क्योंकि स्क्वायर होकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो frequency one by two pi R C का फार्मूला हो जाएगा। तो यहाँ तक मैंने आपको कंस्ट्रक्शन समझाया है सिर्फ, अब मैं वर्किंग अब मैं आपको समझाने वाला हूँ वेरी वेरी इजी वे में। तो चलिए वर्किंग समझते हैं। जब हम सर्किट को स्टार्ट करते हैं पावर सप्लाई देके, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि भाई मैं पावर सप्लाई देता हूँ पहली बार में, पावर सप्लाई ये देखिए इसमें भी हम सोर्स दे रहे हैं, एक बार सोर्स दे के फिर हम हटा लेते हैं और मेरा ऑसिलेशन लगातार होता रहता है। तो यहाँ पे भी मैं पावर सप्लाई दूंगा प्लस वी सी सी इस एम्पलीफायर को, तो मैं पावर सप्लाई दूंगा तो क्या होगा, एम्पलीफायर से इनपुट से भाई आउटपुट मुझे मिलेगा और आउटपुट से मैं वापस फीडबैक करा दूंगा इस तरीके से, और फीडबैक कराने के बाद में ये गेन को कम करेगा ज़्यादा करेगा डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन, और फिर उसके बाद में फिर से एम्पलीफाई, एम्पलीफायर में भेज देगा सिग्नल को, एम्पलीफायर में सिग्नल को भेजेगा, ऐसे लगातार ऑसिलेशन होगा। मैं शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ, अब मैं इसको लॉन्ग में डिटेल में बताना चाहूँगा आपको। तो यहाँ पे थोड़ा समझ लेते हैं। इसमें circuit is started, bridge circuit produce oscillation of frequency. जब सर्किट स्टार्ट होगा तो ऑसिलेशन होगा, ऑसिलेशन जो होगा वो ब्रिज सर्किट में होगा। ये तो मेरा एम्पलीफायर है ना, ये दोनों क्या है, एम्पलीफायर है, ये वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में चेंज करेंगे। क्लियर है? और ऑसिलेशन यहाँ पे होगा। ऑसिलेशन कैसे होता है भाई, देखिए कैपेसिटर चार्ज होता है, डिस्चार्ज होता है, लगातार ऐसा प्रोसेस होता है, उसी से मेरा क्या होता है, ऑसिलेशन होता है ब्रिज सर्किट में। और फिर ब्रिज सर्किट में ऑसिलेशन होता है तो सिग्नल क्या हो, सिग्नल वीक ना हो जाए, इसीलिए मुझे एम्पलीफायर का यूज़ करना पड़ता है कि सिग्नल स्ट्रांग हो जाए। फिर आता है, फिर उसके बाद वीक हो जाता है तो फिर मैं स्ट्रांग करता हूँ। कुल मिला के गेन वन होना चाहिए। तो सर्किट जब हम स्टार्ट करेंगे तो फ्रीक्वेंसी कुछ डिटरमाइन कर सकते हैं हम इस फॉर्मूले से। दो ट्रांजिस्टर जो हैं वो फेज शिफ्ट 360 प्रोड्यूस करेंगे। देखिए मैंने आपको बताया था कि भाई फेज शिफ्ट जो होना चाहिए सेकंड कंडीशन वो जीरो होना चाहिए या 360 होना चाहिए, इस तरीके से होना चाहिए। मतलब इनपुट का फेस और आउटपुट का फेस सेम होना चाहिए। ये नहीं कि इनपुट का फेस इस तरीके से है और आउटपुट का फेस इस तरीके से है, ऐसा नहीं होना चाहिए, सेम फेस होना चाहिए। तो इसको समझ लेते हैं। 360 कैसे करेंगे। देखिए मैंने आपको बताया था कॉमन एमीटर एम्पलीफायर जो एक होता है पिछले वीडियो में, कॉमन एमीटर एम्पलीफायर क्या करता है, जैसे यहाँ पे मैं इनपुट दे रहा हूँ इस यहाँ पे, यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके का सिग्नल दे रहा हूँ, तो कॉमन एमिटर एम्पलीफायर क्या करता है, वो हमारे सिग्नल को क्या कर देता है, इन्वर्ट कर देता है, मतलब फेज शिफ्ट कर देता है। ये देखिए 180 डिग्री फेज शिफ्ट कर दिया। तो एक हमारा ट्रांजिस्टर 180 डिग्री करेगा और फिर 180 डिग्री से फिर ये ऐसे हो जाएगा, भाई दूसरा ट्रांजिस्टर है तो ये फिर से ऐसे ही हो जाएगा सिग्नल, यानी इनपुट का और आउटपुट का फेज जो है वो सेम हो गया। क्या हो गया, सेम हो गया। क्लियर है भाई। एक ट्रांजिस्टर 180 करेगा, फिर ये 180 करेगा, तो 180 180 कितना हो गया, 360, यानी मुझे सेम फेस मिलेगा। तो इसकी कोई दिक्कत नहीं है, इसीलिए दो ट्रांजिस्टर यूज़ करते हैं ताकि फेस सेम हो। तो 360 का होगा तो यानी फेस सेम हो जाएगा। So that proper positive feedback is ensured. देखो हमें फेज शिफ्ट 360 डिग्री होना चाहिए कम से कम, 360 के बिना नहीं हो पाएगा, हमारा कंडीशन ही यही है। और प्रॉपर पॉजिटिव फीडबैक को हम इंश्योर करेंगे, प्रॉपर पॉजिटिव फीडबैक को हम इंश्योर करेंगे कुछ इस तरीके से, ताकि हमारा गेन हो, फिर उसके बाद फिर से एम्पलीफाई हो, इस तरीके से लगातार प्रोसेस चले। अब निगेटिव फीडबैक सर्किट में क्या इंश्योर करता है कि आउटपुट जो हमें मिल रहा है वो कांस्टेंट हो जाए। क्या हो जाए, कांस्टेंट। अगर बहुत ज़्यादा गेन हो रहा है तो आउटपुट को मुझे क्या करना पड़ेगा, थोड़ा कम करना पड़ेगा, कांस्टेंट करना पड़ेगा। इसलिए मैं एलपी का यूज़ करूंगा और आर थ्री का यूज़ करूंगा। ये negative feedback, negative feedback gain को कम कर देते हैं। और निगेटिव फीडबैक मैंने आपको बताया था कि भाई निगेटिव फीडबैक में क्या होता है, हमारे इनपुट का और फीडबैक का सिग्नल एक दूसरे के अपोजिट फेस में होता है। मैं आपको समझा चुका हूँ ऑलरेडी। तो यहाँ पे निगेटिव फीडबैक क्या करता है, जो हमारे आउटपुट को कांस्टेंट करता है। This is achieve by temperature sensitive lamp L P, L P के वजह से होता है। ये टेम्परेचर सेंसिटिव होता है, मतलब क्या है इसका कि भाई अगर रेजिस्टेंस हमारा क्या होता है, बढ़ जाता है जब करंट इंक्रीज हो जाता है सर्किट में, अगर करंट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया तो रेजिस्टेंस ये एलपी का हमारा क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। If the amplitude of output tend to increase, more current would provide more negative feedback. तो ज़्यादा निगेटिव, भाई अगर बहुत ज़्यादा गेन हो रहा है, बढ़ रहा है, तो उससे क्या होगा, मेरा करंट बढ़ जाएगा। करंट बढ़ जाएगा तो उससे क्या होगा, ज़्यादा निगेटिव फीडबैक प्रोड्यूस होगा, जिससे अल्टीमेटली गेन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। The result is that the output would return to original value. इससे क्या होगा, आउटपुट हमारे ओरिजिनल वैल्यू में आ जाएगा। इसीलिए मैंने आपको बताया था पॉजिटिव और निगेटिव फीडबैक का हम यूज़ करते हैं यहाँ पे। A reverse action would take place if output tend to decrease. अगर आउटपुट डिक्रीज कर रहा है तो क्या होगा भाई, तो इसका रेजिस्टेंस मेरा क्या होता है, इंक्रीज हो रहा था, अब डिक्रीज हो जाएगा, यानी कुल मिला के मुझे कांस्टेंट गेन मिलेगा। क्या मिलेगा, कांस्टेंट गेन। इसीलिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। अब देखिए मैंने आपको यहाँ पे बताया था कंस्ट्रक्शन में, कंस्ट्रक्शन को मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। देखिए कंस्ट्रक्शन में मैंने आपको बताया था positive feedback R one C one R two C two से लिया जाता है। देखिए आर वन सी वन और आर टू सी टू, ये है मेरा पॉजिटिव फीडबैक। और निगेटिव फीडबैक इसको भी मैं समझा देता हूँ, R three L P to the emitter of transistor T one. अब इससे मुझे निगेटिव फीडबैक कैसे मिल रहा है ये मैं समझना चाहूँगा। तो देखिए मैं यहाँ पे जैसे सिग्नल देता हूँ तो ये मेरा एक ट्रांजिस्टर है, एक ट्रांजिस्टर क्या करता है, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट करता है। तो 180 डिग्री है भाई, और इनपुट मेरा क्या है, इस तरीके से है। तो इनपुट और फीडबैक का देखिए क्या है, अपोजिट है ना, तो इसीलिए ये किसका काम करेगा, नेगेटिव फीडबैक का। यहाँ से मैं इजीली समझ जा रहा हूँ, तो इसीलिए हम emitter of transistor T one को दे रहे हैं। क्लियर। अब आर वन बराबर are to, ये मैंने आपको तो बता ही दिया है फार्मूला कैसे होता है। तो ये है इसकी वर्किंग कि भाई दो ट्रांजिस्टर फेज शिफ्ट 360 करते हैं, पॉजिटिव फीडबैक और निगेटिव फीडबैक होता है ताकि गेन को कंट्रोल किया जा सके और कई अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट किया जा सके। तो बहुत ही सिंपल है wien bridge oscillator, अगर इसको आप अच्छे से क्लियर समझ रहे हैं तो। अब एप्लीकेशंस को समझते हैं इसके कि इसके एप्लीकेशंस क्या हैं। तो इसका यूज़ करते हैं हम लोग कैपेसिटेंस को मेज़र करने के लिए, प्रिसाइज मेजरमेंट, क्लियर मेजरमेंट मुझे कैपेसिटेंस का मिलता है। कैसे? रेजिस्टेंस और फ्रीक्वेंसी के टर्म में। देखिए मैंने आपको फॉर्मूला ऑलरेडी बताया हुआ है भाई, आप इन कैपेसिटेंस की वैल्यू, जैसे आपको अननोन है कैपेसिटेंस, आप यहाँ पे लगा दीजिए, फ्रीक्वेंसी आपको पता है, कैपेसिटेंस नहीं पता है, तो इस फॉर्मूले का यूज़ करके आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये है इसका एप्लीकेशन। और हम इसका यूज़ कर सकते हैं ऑडियो फ्रीक्वेंसी को मेज़र करने के लिए, इसीलिए इसका ऑडियो फ्रीक्वेंसी में बहुत ही बड़ा एप्लीकेशन है। अब इसके एडवांटेज को समझते हैं। सर्किट हमारा गुड फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी को प्रोवाइड करता है, तो ये इसकी खास बात है कि स्टेबल है। कांस्टेंट आउटपुट देता है क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव फीडबैक दोनों का यूज़ करता है। Frequency of oscillation can be change easily, frequency को हम चेंज कर सकते हैं अपने कैपेसिटेंस और रेजिस्टेंस की वैल्यू को चेंज करके। डिसएडवांटेज ये है कि circuit can not generate very high frequency, बहुत हाई फ्रीक्वेंसी को नहीं जनरेट कर सकता है भाई, वन मेगा हर्ट्ज तक जनरेट कर सकता है, यहाँ तक मैंने आपको बताया था ten hertz to one mega hertz, लेकिन बहुत हाई फ्रीक्वेंसी को नहीं कर सकता है। और इसके क्या है कि इसमें आपको दिक्कत यह है कि भाई आपको दो ट्रांजिस्टर कम से कम चाहिए और कई सारे नंबर ऑफ कंपोनेंट चाहिए, ये सब आपको चाहिए। अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि भाई ये तो मैं समझ चुका हूँ ऑलरेडी हर चीज़। अब यहाँ पे कैपेसिटर वगैरह क्यों यूज़ किया जाता है, ये, ये सब कैपेसिटर क्यों यूज़ किया जाता है, ये सब कैपेसिटर यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ये सब क्यों यूज़ किया जाता है। तो कैपेसिटर का यूज़, रेजिस्टेंस का यूज़ तो मैं आपको बता चुका हूँ। कैपेसिटेंस का यूज़ इसलिए किया जाता है, कैपेसिटेंस का काम यहाँ होता है कि ये अनवांटेड सिग्नल को ब्लॉक करता है, मतलब जो वीक सिग्नल होते हैं, वीक फ्रिक्वेंसी के सिग्नल होते हैं, उनको ये ब्लॉक करता है, और जो हाई फ्रीक्वेंसी के सिग्नल होते हैं उन्हीं को अलाउ करता है जिसको मुझे ज़रूरत होती है। तो ये एक सब काम है इनका, इनको कपलिंग कैपेसिटर कहते हैं। मैं ऑलरेडी आपको कई वीडियोस में समझा चुका हूँ। तो इस वीडियो में रख, इतना ही रखते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.